यह आपकी फुटबल पर्फॉर्मेंस को भी बूश्ट दे देता है और यह आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है और खाने में है दाल धाई होममेड पनीर चावल और रोटी तो फ्रेंट्स खाना पीना हो चुका है और अभी थोड़ दिन नीचे आया हूं और भैन भी आ चुक है अब चूइंगा हम लेखे इसको पते नहीं क्या अचकर वह बूमर आ रहे हो जैली वाली वह खाने का शौक भी चड़ा है ऐब अपनी साइकल बें रखनी है क्योंकि मैं सुबह रखनी पाया था स्कूल साके क्योंकि हमारे यहां की रोड बन रही थी न मैं आपको अपर आपने मेरे पहले वल्य व्लॉग देखेंगे तो इसमें बन रही थी तो इस वरसे सीमेंट गिला था तो इन्ह तो फ्रेंड मैं अपनी साइकिन अंदर रख दिया और आज में ग्राउंड नहीं जाना हूँ क्योंकि फ्रेंड मुझे आज अपना फिजिकल का प्रैक्टिकल कंप्लीट करना है और आज मैं इसलिए घर में ट्रेनिंग करने वाला हूँ और उसी टाइम मैं आज का जगलिंग मैं अफ तो फ्रेंड्ड सब समां ले लिया है अब चलते हैं ॢेरा चलते हैं गियुक्त तो इसी के साद्ट शूरू करते अपने आज का ट्रेनिंग शेशन अपना हूम इडिए और झाल झाल तो फ्रेंस थाओं जंग निंग कंप्लीट हो चुकिया और एक अच्छा का सा वाम अब भी हो गया मैंने थोड़ सी स्ट्रेचिंग भी कर लिया और आप पसीना देख सकते हैं कि इतना भेंग कर तरी किसा आ रखा है तो चले शुरू करते हैं में सेशन झाल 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 तो फ्रेंट्स ट्रेंग सेशन तो चुए कंप्लीट काफी मज़ा आया और आप पसीना देखके समझी गेंगे बहुत भेंकर थे किसे पसीना आ चुका है तो फ्रेंट्स वटावर से करते हैं कूल डाउन स्ट्रेच और उसके बात करेंगे आपसे एयर बॉल की तो साथ ही साथ मैं आपको एयर बॉल के बार में बताता जाऊंगा तो फ्रेंट्स अगर आप एक बिगिनर हो मैं आपको एयर बॉल की बेसिक सी डेफिनिशन बता देता हूं एक दूसरी को बॉल पास करना क्रेटिव वे में बिना बॉल को ग्राउंड में ग्रहें फ्रेंट्स स्किल्स करता है तो अगर आपको इसकी और भी ज्यादे स्किल्स देखने तो आप इसे इंस्टेग्राम में फॉलो कर सकते हैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और हाँ फ्रेंड्स मुझे फॉलो खना मत बूलना तो फ्रेंड्स मैं आपको एरबॉल के इंजॉय करते हैं तो उसमें आप जल्दी इंप्रूव करते हो तो वस यह बैनिफिट्स है एरबॉल को खेलने के फ्रेंड्स के साथ बाकि दोनों जगनिंग और एरबॉल की बैनिफिट्स सेम ही है और अगर आपको जगनिंग सीखने तो आप मेरे चैनल पर जाएए मैंने